और उसके साथ-साथ, आज मसीही लोग जो है, वो येश्य मसीह का जनम दिन तो मना ही रहे हैं, लेकिन आज मसीहों ने, गैर मसीही तो बिचारे उनको पता नहीं है, तो मना रहे हैं, तो हम उनको दोश नहीं दे सकते हैं, लेकिन मसीही लोग जो है, आज शतान का जनम दिन भ जाता है, हैलोईन जो है वो शतान का बर्थडे है, हैलोईन जो है वो डाइनो का तेहवार माना जाता है, जो विचेस होती है उनका तेहवार माना जाता है, और मसीही लोग जो है, उदर अमेरिका में तो कलीसियाओं के अंदर हैलोईन मनाया जा रहा है, कलीसियाओं के अंदर बड़ी बड़ी कलिसियांओं के अंदर हैलोईन मनाया जा रहा है और हैलोईन में क्या किया जाता है भूतों का लिबास धरन किया जाता है भूतों की तरह शकले बनाई जाती है घर के अंदर कबरे बनाई जाती है केक बनाया जाता है कबर के समान और उस केक को काटा जाता है शतान का बर्जडे, मसीही लोग बना रहे हैं, काले कपड़े पहन रहे हैं, आखों को ढख रहे हैं, मसीही लोग ये काम कर रहे हैं, ये उनका फेवरिट टाइम होता है मसीहों पर और दुनिया पर अमला करने का, प्राचीन समय से 31 ओक्टूबर स अब भी अंधेरा नहीं किया जाता था रात के समय, मशाले जलाई जाती थी, जितनी जादा हो सके मशाले जलाई जाती थी, ताकि पूरे शहर में गाव के अंदर रोशनी रहने पाए, 31 ओक्टूबर, लेकिन आज शतान ने कैसा इंसान की आँखों के उपर पड़दा डाल सकते हैं, उनके साथ फिर क्या होगा, क्या होगा, कईयों का हाल तो हम देख चुके हैं, और यदि आप भी ऐसा ही कोई गुना कर चुके हैं, कि 31 ओक्टूबर को अंजाने में आपने हैलोईन को यदि मना लिया है, तो आपको रिपेंट करने की जर्वत है, आज जो आपके स साथ हो रहा है, उसके एक वजे ये भी हो सकती है, कि आपने उस तैवार को, जो डायनों का तैवार है, उस तैवार को मना दिया.